देखिए यहाँ कह रहा है आम के पेड़ और नारियल के पेड़ की ऊंचाई एक समान है, तो यहाँ पर हम आम बराबर नारियल लिख सकते हैं। केले का पेड़ ताड़ के पेड़ से छोटा है, केले का पेड़ जो है ताड़ के पेड़ से छोटा है, तो ऊपर में हम ताड़ लिख देंगे और नीचे में क्या लिखेंगे, केला। फिर कह रहा है अमरूद का पेड़ केले के पेड़ से छोटा है, तो केले के पेड़ से कौन छोटा है, अमरूद, तो केले के नीचे क्या लिखेंगे, अमरूद। तो ये ऐसे हो गया। पर आम के पेड़ से ऊंचा है, जो अमरूद है वो केले से छोटा है परंतु किससे बड़ा है, पर आम से, आम के पेड़ से ऊंचा है, तो यहाँ पर कौन हो जाएगा, आम हो जाएगा। और ये आम बराबर किसके है, नारियल, ये आम बराबर किसके है, नारियल। तो कह रहा है कौन सा पेड़ सबसे ऊंचा है, तो सबसे ऊंचा कौन सा पेड़ है यहाँ पर, ताड़ का पेड़। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ताड़। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है अंजू प्रीति से छोटी है, अंजू किससे छोटी है, प्रीति से, तो प्रीति ऊपर रहेगी और अंजू क्या रहेगी, नीचे रहेगी। मोहन और जयंत प्रीति से बड़े हैं, प्रीति से बड़े कौन है, मोहन और जयंत। तो ये पता नहीं है कि इन दोनों में कौन बड़ा है, तो हम ऐसे लिख देते हैं मोहन से छोटा है प्रीति और जयंत से भी छोटा है प्रीति, लेकिन अभी इन दोनों में पता नहीं कि दोनों में कौन बड़े हैं, परंतु सुधा से छोटे हैं। और ये दोनों जो हैं, ये दोनों जो हैं किससे छोटे हैं, सुधा से छोटे, तो सुधा इन दोनों के ऊपर हो जाएगा। जो सुधा से छोटे हैं जो श्रीधर के उम्र के ही बराबर है, और सुधा जो है ये किसके बराबर है, श्रीधर के, श्रीधर के उम्र के ही बराबर है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, अतः श्रीधर, अतः श्रीधर अंजू से बड़ा है, श्रीधर किससे बड़ा है, अंजू से बड़ा है, ये तो सही है। अंजू से छोटा है ये गलत है, क्योंकि अंजू जो है सबसे नीचे है और श्रीधर जो है यहाँ पर है, तो पहला ऑप्शन सही है। और सी है मोहन से छोटा है, तो मोहन तो श्रीधर, श्रीधर यहाँ पर है, मोहन, मोहन श्रीधर ऊपर में है, यानी कि श्रीधर जो है मोहन से बड़ा है, यानी कि ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। प्रीति से छोटा है तो यहाँ पर श्रीधर है, ये प्रीति से भी छोटा नहीं है, तो ये भी आपका ऑप्शन जो है गलत होगा, तो सही ऑप्शन ए होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है गीता सीता से अधिक सुंदर है, गीता किससे सुंदर है, गीता यहाँ पर लिख देंगे किससे सब सुंदर है, तो सीता से, तो सीता हमारी नीचे होगी, लेकिन रीता जितनी सुंदर नहीं है, गीता जो है रीता जितनी सुंदर नहीं है, तो यानी कि रीता जो है गीता से ज़्यादा सुंदर है, तो रीता यहाँ पर आ गई। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, तो सीता गीता जितनी सुंदर नहीं है, सीता जो है ये सीता है, गीता जितनी सुंदर सुंदर नहीं है, ये आपका सही होगा। मतलब क्या हुआ यहाँ पर, सीता जो है गीता जितनी सुंदर नहीं है, सीता गीता जितनी सुंदर है उससे कम सुंदर है, यानी कि ये वाली यहाँ पर ये सही है, क्योंकि इस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सीता जो है ये गीता से कम सुंदर है क्वेश्चन के अनुसार। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित कथनों का परीक्षण कीजिए। कथन क्या है, रमा ने रानी से अधिक अंक प्राप्त किए। रमा जो है किससे अधिक अंक प्राप्त करती है, रानी से, तो रानी नीचे हो गई, ऊपर कौन हो गई, रमा।
फिर कह रहा है रानी ने रत्ना से कम अंक प्राप्त किए। रानी किससे कम अंक प्राप्त करती है? यहाँ पर लिखा है रानी ने रत्ना से कम अंक प्राप्त किया, यानी कि रत्ना भी रानी के ऊपर आएगी। तो ये हम यहाँ पर ऐसे एरो दे देते हैं, वैसे ही यहाँ पर एरो देकर रत्ना लिख देते हैं। रत्ना रमा से अधिक अंक प्राप्त की है। रत्ना जो है ये हमारी कौन है? रत्ना। ये किससे अधिक अंक प्राप्त की है? रमा से। तो रत्ना को हम रमा के ऊपर लिख देंगे। यहाँ पर हो गया हमारा रत्ना। तो यहाँ पर क्वेश्चन में ये भी हो गया कि रत्ना जो है रमा से अधिक अंक प्राप्त करती है और रत्ना ही जो है ये रानी से भी अधिक अंक प्राप्त करती है। पद्मा ने रमा, रमा से अधिक किंतु रत्ना से कम अंक प्राप्त किए हैं। एक पद्मा है, पद्मा ने रमा से अधिक, पद्मा जो है किससे अधिक अंक प्राप्त करती है? तो रमा से अधिक प्राप्त करती है, लेकिन रत्ना से कम, यानी कि पद्मा यहाँ पर होगी, पद्मा यहाँ पर होगी, तभी तो ये जो पद्मा है ये किससे कम अंक प्राप्त करती है? रत्ना से, और रमा से क्या है? ज़्यादा अंक प्राप्त करती है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है सबसे अधिक अंक किसने प्राप्त किए, तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे अधिक अंक किसको मिला? रत्ना को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, Ratna. अगला क्वेश्चन करा पाँच मित्रों O P Q R S में से सबसे प्रत्येक ने परीक्षा में अलग-अलग अंक प्राप्त किए। तो यहाँ पर पाँच मित्र है, पांचों ने परीक्षा दिया और पांचों ने अलग-अलग अंक प्राप्त किया। पी ने आर तथा क्यू से अधिक अंक प्राप्त किए। पी ने किसे किसे अधिक अंक प्राप्त किए? तो पी ने यहाँ पर क्यू और यहाँ पर हम आर लिख देते हैं। पी ने क्यू से भी अधिक और आर से भी अधिक अंक प्राप्त किए, तो पी को हम ऊपर लिख दिए और क्यू और आर को कहाँ लिख दिए? नीचे। लेकिन ओ से कम, ओ से कम, तो पी ने किससे कम अंक प्राप्त किए? ओ से, यानी कि पी के ऊपर कौन होगा? ओ होगा। यहाँ पर हम ओ लिख देते हैं पी के ऊपर। ओ ने सबसे ज़्यादा अंक प्राप्त नहीं किए हैं, ओ ने सबसे ज़्यादा अंक प्राप्त नहीं किए हैं, तो यहाँ पर कोई ना कोई आएगा। तो यहाँ पर देखिए ओ आ गया है, पी आ गया है, क्यू आ गया है, आर आ गया है। तो यहाँ पर क्यों क्या बचा? एक जो बचा, ये बाकी सब तो नीचे हैं, यानी कि यहाँ पर एक बचा है, वो कौन सा बचा है? एस बचा है। और कह रहा था और न ही सबसे कम अंक प्राप्त किए हैं, ओ ने न ही सबसे ज़्यादा अंक प्राप्त किए हैं, न ही सबसे कम अंक प्राप्त किए हैं। निम्न में से किसने तीसरे स्थान पर सबसे अधिक अंक प्राप्त किए हैं? तो इन सब में सबसे अधिक तीसरे स्थान पर किसने अंक प्राप्त किए हैं? तो पहला नंबर किसका है? तो पहला नंबर इसका है, दूसरा नंबर इसका है, तीसरा नंबर पर कौन है? पी है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा? सी होगा। देखिए इस क्वेश्चन में करा एक परीक्षा में जो कि गणित की थी, रणधीर को जो अंक मिले वे कुरान और देवू को अंकों के योग से अधिक है। तो यहाँ पर ऐसे बनेगा, ये हमारा रणधीर है, इसका अंक जो है ज़्यादा है किससे? कुरान और देवू के अंक को योग कर देते हैं उन दोनों से। आगे कह रहा है कुरान और शंकर के कुल अंक रणधीर के अंकों से अधिक है। तो यहाँ पर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, कुरान और शंकर के दोनों का योग जो है किससे अधिक है? दोनों के अंकों का योग किससे अधिक है? रणधीर से। आगे कह रहा है सोनल को शंकर से अधिक अंक मिले, किसको? सोनल को जो है शंकर से अधिक अंक मिले। तो इसको हम ऐसे लिख लिख सकते हैं, सोनल जो है, सोनल को किससे अधिक अंक मिले? शंकर से। आगे कह रहा है नेहा को रणधीर से अधिक अंक मिले, तो नेहा, यहाँ पर नेहा हो गया, नेहा को किससे अधिक अंक मिले? रणधीर से।
रणधीर से ज़्यादा अंक मिले। सबसे अधिक अंक किसको मिला ये बताना है कि इन इन सब में सबसे अधिक अंक किसको मिला। अब देखिए हम इसको और इसको देखेंगे। यहाँ पर रणधीर को जो है कुणाल और देवू से अधिक अंक मिला है। यहाँ पर रणधीर को कुणाल और देवू से अधिक अंक मिला है और रणधीर से कुणाल और शंकर को अधिक अंक मिला है। यानी इन दोनों इक्वेशन को ये एक और इन ये एक को कंबाइन करेंगे। यहाँ पर हमारा हो गया कुणाल और ये हो गया हमारा देवू। इससे अधिक किसको मिला है? रणधीर को, रणधीर को। और रणधीर से अधिक किसको मिला है? तो कुणाल और शंकर को। तो यहाँ से हम इसको हटा देते हैं, यहाँ से हम रणधीर को हटा देते हैं, यहाँ से हम इसको हटा दिए, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कुरान प्लस शंकर। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर कुणाल है और यहाँ पर कुणाल है, तो ये इन दोनों को काट देते हैं, यानी कि शंकर को किससे अधिक अंक मिले? देवू से। तो देखिए अब सबको मिलाकर यहाँ पर देखिए सोनल को किससे अधिक अंक मिला? शंकर से। यहाँ पर लिख देंगे सोनल, सोनल को किससे अधिक मिला? शंकर से, ठीक। और शंकर को यहाँ पर देख सकते हैं शंकर को किससे अधिक अंक मिला? देवू से। तो शंकर को किससे अधिक मिला? देवू। देखिए अभी तक हमारा ये इक्वेशन एक मिला और हमारा ये इक्वेशन, बाकी सब का तो हमने यूज कर लिया। यहाँ पर भी इसका भी यूज हो गया, इसका भी यूज हो गया, इसका भी यूज और इसका भी। तो यहाँ पर आपका नेहा, नेहा जो है, नेहा को ज़्यादा मिलता है रणधीर से, लेकिन इन तीनों में, इन तीनों से और इसको मिलाते हैं तो कोई भी कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है, यानी कि ये कुछ कहा नहीं जा सकता किसको ज़्यादा मिला। तो इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर ई, सॉरी यहाँ पर कह सकते हैं ऑप्शन नंबर डी, आंकड़े अपर्याप्त हैं। यहाँ पर कोई भी रिलेशन ऐसा नहीं बन, बन रहा है जिससे परफेक्ट कहा जा सके कि ये इसी को ज़्यादा अंक मिले। यहाँ पर एक क्वेश्चन है, पांच दोस्तों की एक दौड़ ने में भाग लिया, रोहित ने यह दौड़ हरीश से पहले लेकिन गौतम के बाद पूरी की। यहाँ पर देखिए रोहित ने किससे पहले? हरीश से पहले, तो यहाँ पर लिखेंगे रोहित, रोहित किससे पहले? हरीश से पहले, यानी कि रोहित ज़्यादा होगा हरीश से, ठीक। लेकिन गौतम के बाद पूरी की, यानी कि गौतम जो है रोहित से पहले पहुंचा, तो रोहित के पहले कौन पहुंचा? गौतम। तो यहाँ पर आप गौतम लिख देंगे। आगे कह रहा कार्तिक ने यह दौड़ सुनील से पहले लेकिन हरीश के बाद पूरी की। कार्तिक एक जो है यहाँ पर कार्तिक है, ये जो है लेकिन कार्तिक ने यह दौड़ सुनील से पहले, यानी कि सुनील से आगे जीता, तो यहाँ पर हम सुनील लिख दिए, लेकिन हरीश के बाद पूरी की, तो यहाँ पर हमारा कौन आ गया? हरीश। उस उक्त दौड़ निम्नलिखित में से कितने किसने जीती? यहाँ पर आपका दो प्रकार का इक्वेशन बन गया, एक ये और एक ये, दोनों में से कौन, दोनों में मिलाकर किसने दौड़ जीत, जीती ये बताना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हरीश ने जो है कार्तिक और सुनील दोनों से पहले पहुंचा, और यहाँ पर जो है हरीश जो है गौतम और रोहित के बाद पहुंचता है। तो यहाँ पर हमारा क्रम का क्या बन जाएगा, पहले तो आ जाएगा गौतम और उसके बाद आ जाएगा रोहित और उसके बाद आ जाएगा हरीश, और उसके बाद क्या आ जाएगा? कार्तिक, और उसके बाद कौन आ जाएगा? सुनील। इस प्रकार का क्रम बन जाएगा। तो इस प्रकार का जब क्रम बनेगा तो हमारा क्वेश्चन क्या पूछ रहा था? उक्त दौड़ में निम्नलिखित में से किसने जीता? तो किसने जीता? गौतम ने। तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। यहाँ पर देखिए कह रहा है A B C D E पांच व्यक्ति हैं जिन्होंने किसी परीक्षा में अलग अलग अंक प्राप्त किए। पांच व्यक्ति है, कौन कौन? A B C D E. B ने केवल सी से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। तो देखिए यहाँ पर केवल का मतलब समझिए, यानी कि बी ने केवल और केवल सी से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। बी ने किससे अधिक? सी से केवल, यानी कि सी के नीचे अब कोई नहीं होगा। अगर मान लीजिए कि सी के नीचे अगर ए रहता तो बी दोनों से अधिक अंक प्राप्त करता, सी से भी और ए से भी। लेकिन यहाँ पर कह रहा बी ने केवल सी से अधिक अंक प्राप्त किए हैं, तो सी के नीचे कोई नहीं होगा। आगे कह रहा डी तथा ई ने केवल ए से कम अंक प्राप्त किए हैं। तो देखिए डी तथा ई ने केवल किससे? ए से कम अंक प्राप्त किए हैं, यानी कि ए ऊपर होगा, इससे कम अंक प्राप्त किसने किए हैं? डी तथा ई ने, डी और ई ने, यानी कि ये दोनों क्या होंगे? बराबर होंगे। तभी तो अगर मान लीजिए कि ये दोनों बराबर नहीं होते हैं, यहाँ पर डी हो गया और यहाँ पर ई हो गया, या फिर यहाँ पर ई हो गया और यहाँ पर आपका डी हो गया, तो जो ई है ये हमारा क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ई जो है किससे कम अंक प्राप्त किया है? ए से भी कम अंक प्राप्त किया है और डी से भी। लेकिन क्या कह रहा है, डी तथा ई ने केवल ए से कम अंक प्राप्त किए, यानी कि डी और ई जब बराबर हैं तभी तो केवल ए से कम अंक प्राप्त करेंगे। यहाँ पर तो अगर ये आपका ये आपका कंडीशन बनता है तो यहाँ पर तो ई जो है दो से डी से भी कम अंक प्राप्त करता है और ए से भी, और अगर ये कंडीशन बनता है तो यहाँ पर जो डी है ये ई से कम अंक प्राप्त करता है और ए से भी, तो इसीलिए ये कंडीशन आपका सही नहीं होगा, आपका होगा डी बराबर ई होगा। तभी यहाँ पर ई जो है केवल किससे कम अंक प्राप्त किया है? ए से। तो क्वेश्चन हमारा क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है सबसे कम अंक किसने प्राप्त किए, तो सबसे कम अंक किसने प्राप्त किए? सी से, सी ने। देखिए इसको एक और तरीके से बनाया जा सकता है, सबसे कम अंक किसने प्राप्त किए, अगर आप यहाँ पर पढ़ते हैं तो आपने ये, ये लाइन जैसे ही पढ़ते हैं वैसे ही आपका। देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है एक कक्षा में पांच बच्चे अभी क्षमता परीक्षण में शामिल हुए, परिणाम रिपोर्ट में यह पाया गया कि बालक ए को बालक बी की तुलना में कम अंक मिले। ए को जो है किसकी तुलना में, बी की तुलना में कम अंक मिले, यानी कि किसको ज़्यादा मिला, बी को, तो बी ये हो गया और इसको ज़्यादा मिला किससे, ए से। बालक सी को बालक डी की तुलना में कम अंक मिले, सी को जो है यहाँ पर लिख लेते हैं, सी को कम अंक मिले किसकी तुलना में, बालक डी के, तो सी को तो डी ज़्यादा हो गया सी से। बालक बी को बालक सी से कम अंक मिले, बालक बी को यहाँ पर बी है, बी को किससे कम अंक मिले, तो सी से, तो यहाँ पर हो गया सी, और यहाँ पर देख सकते हैं डी जो है बड़ा है किससे, सी से, तो यहाँ पर इससे ज़्यादा कौन हो जाएगा, डी। और बालक ई को बालक ए से कम अंक मिले, बालक ई को किससे कम अंक मिला, ए से, यानी कि ए से कम अंक मिला तो ई यहाँ पर हो जाएगा। तो कह रहा है किस बालक को दूसरा सर्वाधिक अंक मिला, तो पहला सर्वाधिक अंक डी को मिला, दूसरा सर्वाधिक अंक सी को मिला, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा, सी।
देखिए यहाँ कह रहा है एक दुकान में अलग अलग ऊंचाइयों की चार गाड़ियाँ हैं, एम एन ओ और पी, चार गाड़ियाँ हैं। पी न तो एम जैसी ऊंची है और न न ही ओ जैसी नाटी। पी जो है ये हमारी पी है, किस जैसी ऊंची नहीं है तो एम जैसी, यानी कि एम बड़ा है, एम जैसी ऊंची नहीं है, यानी कि एम जो है पी से बड़ा है। और न ही ओ जैसी नाटी है, यानी कि ओ मतलब पी जो है ओ जैसी नाटी नहीं है, यानी कि पी जो है ओ से बड़ा है, यानी कि नीचे में कौन आ जाएगा, ओ आ जाएगा। एन पी से नाटी है, एन जो है पी से नाटी है, यानी कि अभी पता नहीं है, लेकिन यहाँ पर हम ऐसे करके एन जो है पी से नाटी है, यानी कि एन को ऐसे करके लिख सकते हैं, लेकिन ओ से ऊंची है। एन जो है ये पी से नाटी है लेकिन ओ से ऊंची है, तो यहाँ पर हमें पता चल गया एन जो है पी से नाटी है लेकिन ओ से ऊंची है, तो यहाँ पर यहाँ पर हमारा एन हो जाएगा और यहाँ पर हमारा ओ हो जाएगा। यदि अवनी सबसे ऊंची गाड़ी खरीद खरीदना चाहती है तो उसे कौन सी गाड़ियाँ खरीदनी चाहिए। अवनी एक है जो सबसे ऊंची गाड़ी खरीदना चाहती है, तो इनमें से कौन सी सबसे ऊंची गाड़ी वो खरीदेगी, तो वो खरीदेगी एम को। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, केवल एम।